टाइगर फ्रेंचाइजी की दोनों ही फिल्में एक था टाइगर और टाइगर जिन्दा है बॉलिवुड की ब्लॉग बस्टर हिट फिल्में रही थी जिन्होंने दर्शकों का खूब मनुरंजन किया था इसलिए तो इन फ्रेंचाइजी के तीसरे पार्ट यानि की टाइगर फ्रेंचाइजी के मेकर अब जल ही टाइगर 3 लेकर आ रहे हैं जिसकी कास्ट, स्टोरी और रिलीजिंग डेट से जुड़ी सारी जानकारी आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं पर ये सब जानने से पहले आप हमारी वीडियो को एक लाइक जरूर कर दे दोस्तों आप सभी ने साल 2012 में आई फिल्म एक था टाइगर तो जरूर देखी होगी जिसमें हमें सल्मान खान और कैटरीना कैफ की दमदार जोडी नजर आई थी जिसमें इस फिल्म में रौ और ISI एजेंट का किरदार निभा कर दर्शकों का खूममनोरंजन किया था वही इस फ्रेंशाइजी की दूसरी फिल्म साल 2017 में आई थी जो थी टाइगर जिन्दा है जिसमें फिर से टाइगर के रूप में सल्मान खान और जोया के रूप में कैटरीना कैफ नजर आये थे जिन्होंने इस फिल्म को रोमांटिक और त्रिलर से भरपूर बना दिया था जि की स्टोरी के बारे में बात करें तो आपको बता दे कि एक बार फिर से हमें इस फिल्म में एक रॉप एजेंट और एक आई एसाई एजेंट के बीच की लव स्टोरी दिखाई जाएगी जिसमें हीरो हर बंधन और हर सिच्वेशन को कड़ी मात देते हुए अपने देश की रक्षा करते हुए दिखाई देगा वहीं हिरोईन भी किसी भी चीज की परवा किये बिना निडर होकर हर सिच्वेशन में दुश्मनों से लोहा लेते हुए अपने हीरो का साथ देती हुई दिखाई देगी जिसमें हमें एक्शन तो भरपूर देखने को मिलने ही वाला है स साथ ही ड्रामा और रोमैंस भी देखने को भरपूर मिलेगा बात करें इस फिल्म में नजर आने वाले स्टार कास्ट की तो आपको बता दें कि इस फिल्म में हमें टाइगर का किरदार निभाते हुए सल्मान खान ही दिखाई देंगे पर हमें हिरोईन के तौर पर एक नया चहरा नजर आने वाला है जो की बॉलिवुड की दबंग गल सुनाक्षी सिनहा का है जो इसमें हिरोईन का किरदार निभाती हुई नजर आएंगी और वही विलन के रूप में हमें साउत के दमदार अभिनेता किचा सुदीप नजर आने वाले हैं साथ ही आपको बता दें क ये फिल्म हमें दिसमबर साल 2022 तक थीएटर्स में देखने को मिल सकती है तो दोस्तों आप सभी टाइगर 3 को देखने के लिए कितने एक्साइटेड है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही तमाम खबरे जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले